आप सभी का मेरे YouTube channel Easy Clear Exam में स्वागत है। दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम डिस्कस करने वाले हैं लोकसभा के अध्यक्ष के बारे में। हाल ही में ओम बिरला को लोकसभा के अध्यक्ष के रूप में चुना गया है। लोकसभा के अध्यक्ष को speaker भी कहते हैं। दोस्तों, ओम बिरला लोकसभा के सबसे वरिष्ठ सांसद भी हैं। तो दोस्तों, शुरू करते हैं वीडियो को। यदि आप मेरे यूट्यूब चैनल पर नए हैं तो इसको लाइक, शेयर, सब्सक्राइब करना ना भूलें। दोस्तों, हमारी जो संसद है उसके तीन अंग हैं। पहला है लोकसभा, जिसको निम्न सदन भी कहा जाता है। दूसरा है राज्यसभा, जिसको उच्च सदन भी कहा जाता है। और दोस्तों, तीसरा अंग है भारत का राष्ट्रपति। भारत का राष्ट्रपति भारत का प्रमुख होता है। दोस्तों, लोकसभा का जो अध्यक्ष होता है और उपाध्यक्ष होता है, जिनको speaker और डिप्टी speaker के रूप में जाना जाता है। वहीं पर जो संसद का उच्च सदन है राज्यसभा, उसका पदेन सभापति होता है उपराष्ट्रपति। भारत का उपराष्ट्रपति जो होता है वह राज्यसभा यानी उच्च सदन का पदेन सभापति होता है। और दोस्तों, वर्तमान में भारत की जो राष्ट्रपति हैं वह हैं द्रौपदी मुर्मू। और वर्तमान में भारत के जो उपराष्ट्रपति हैं वह कौन हैं? जगदीप धनखड़। तो यह भारत की संसद के बारे में सामान्य जानकारी दोस्तों। और दोस्तों, लोकसभा के बारे में कुछ सामान्य जानकारी ले लेते हैं। दोस्तों, लोकसभा क्या है? संसद का निचला सदन होता है। लोकसभा का जो कार्यकाल होता है वह दोस्तों पाँच वर्ष का होता है। लोकसभा का जो सदस्य होता है उसको चुने जाने के लिए उसकी कम से कम आयु 25 वर्ष होनी चाहिए। यानी लोकसभा का सदस्य बनने के लिए किसी भी उम्मीदवार की आयु 25 वर्ष से कम नहीं होनी चाहिए। लोकसभा का जो सदस्य होता है वह जनता प्रत्यक्ष रूप से उसको चुनती है। हाल ही में 18वीं लोकसभा के चुनाव हुए हैं दोस्तों। मई में हाल ही में लोकसभा के सदस्यों के चुनाव हुए हैं जो प्रत्यक्ष रूप से जिनमें जनता ने मतदान किया है। लोकसभा में दोस्तों जो बहुमत दल का नेता होता है वह प्रधानमंत्री नियुक्त किया जाता है और प्रधानमंत्री की नियुक्ति भारत के राष्ट्रपति के द्वारा की जाती है। जैसे कि वर्तमान में लोकसभा में बहुमत दल के नेता हैं नरेंद्र मोदी, जिनको हाल ही में भारत की राष्ट्रपति ने भारत के प्रधानमंत्री के रूप में नियुक्त किया है। लोकसभा की कार्यवाही के लिए दोस्तों, लोकसभा की जो दैनिक कार्यवाही होती है उसके लिए लोकसभा के सदस्य अध्यक्ष और उपाध्यक्ष चुनते हैं। अध्यक्ष जिसको speaker कहा जाता है और उपाध्यक्ष जिसको डिप्टी speaker कहा जाता है। यह दोस्तों रही भारत के संसद के निम्न सदन लोकसभा के बारे में कुछ सामान्य जानकारी। इनको आप नोट कर लीजिए, एग्जाम्स में इन्हीं से प्रश्न पूछे जाने की संभावना है। दोस्तों, राज्यसभा के बारे में कुछ सामान्य जानकारी ले लेते हैं। दोस्तों, राज्यसभा क्या है? संसद का उच्च सदन होता है।
संसद का निम्न सदन था लोकसभा और उच्च सदन है राज्यसभा। राज्यसभा क्या है? एक स्थायी सदन है। अब स्थायी सदन इसलिए इसको कहा जाता है कि इसका विघटन नहीं होता है। लोकसभा का विघटन प्रत्येक पाँच वर्ष में होता है और नए चुनाव होते हैं लोकसभा के लिए। वहीं पर राज्यसभा का विघटन नहीं होता है, राज्यसभा एक स्थायी सदन है। और दोस्तों, उपराष्ट्रपति राज्यसभा का पदेन सभापति होता है। राज्यसभा के सदस्यों का जो कार्यकाल है वह छः वर्ष का होता है। जैसे कि पिछला जो हमने स्लाइड में पढ़ा था कि लोकसभा के सदस्यों का कार्यकाल पाँच वर्ष का होता है, लेकिन राज्यसभा के सदस्यों का कार्यकाल कितना? छः वर्ष का होता है। और राज्यसभा के एक बटे तीन सदस्य दोस्तों, एक बटे तीन सदस्य प्रत्येक दो वर्ष में सेवानिवृत्त हो जाते हैं। तो इस तरह से जो राज्यसभा है वह एक स्थायी सदन है, उसके एक बार में एक तिहाई सदस्य प्रत्येक दो वर्ष में सेवानिवृत्त होते रहते हैं और नए सदस्य शामिल होते रहते हैं। तो यह एक स्थायी सदन है। और दोस्तों, राज्यसभा का सदस्य बनने के लिए उम्मीदवार की कम से कम आयु कितनी? तीस वर्ष होनी चाहिए। और दोस्तों, जो राज्यसभा के सदस्य होते हैं वह जनता द्वारा प्रत्यक्ष रूप से नहीं चुने जाते हैं। आपने कभी भी नहीं सुना होगा कि राज्यसभा के सदस्यों का चुनाव जनता कर रही है। राज्यसभा के सदस्यों का चुनाव विधानसभाओं के सदस्यों के द्वारा किया जाता है। तो दोस्तों, इसको आप जो लोकसभा और राज्यसभा है इसके जो महत्वपूर्ण अंतर हैं उनको भी आप याद रखिएगा, इनसे संबंधित प्रश्न पूछा जा सकता है। राज्यसभा स्थायी सदन है, लोकसभा क्या है? पाँच वर्ष में विघटित होती है। उपराष्ट्रपति राज्यसभा का पदेन सभापति होता है। राज्यसभा के सदस्यों का कार्यकाल छह वर्ष होता है, लेकिन लोकसभा के सदस्यों का कार्यकाल कितना? पाँच वर्ष होता है। और दोस्तों, प्रत्येक दो वर्ष में सेवानिवृत्त हो जाते हैं, इसके कितने? एक बटे तीन सदस्य। राज्यसभा का सदस्य बनने के लिए तीस वर्ष की आयु चाहिए, वहीं पर लोकसभा का सदस्य बनने के लिए कितना? पच्चीस वर्ष की आयु चाहिए। इसके बाद दोस्तों, भारत में जो लोकसभा के अध्यक्ष की उत्पत्ति के बारे में कुछ महत्वपूर्ण जानकारी। भारत में जो लोकसभा का अध्यक्ष बनता है उसकी कब उत्पत्ति यानी उस, उस पद का सृजन कब से हुआ है? तो दोस्तों, भारत में वर्ष 1921 में अध्यक्ष और उपाध्यक्ष पद का सृजन भारत सरकार अधिनियम 1919 से किया गया था, जिसको दोस्तों क्या कहा जाता है? मॉन्टेग्यू चेम्सफोर्ड सुधार भी कहा जाता है। तो अगर आपसे पूछा जाए कि लोकसभा के अध्यक्ष उपाध्यक्ष की उत्पत्ति, तो, तो भारत सरकार अधिनियम 1919 आप याद रखिए। उस समय अध्यक्ष और उपाध्यक्ष को क्रमशः क्या कहा जाता था? प्रेसिडेंट और डिप्टी प्रेसिडेंट कहा जाता था। लेकिन अभी क्या कहा जाता है? speaker और डिप्टी speaker. यह दोस्तों 1947 तक यह प्रथा चलती रही थी। भारत सरकार अधिनियम 1935 के अंतर्गत प्रेसिडेंट और डिप्टी प्रेसिडेंट के नामों को क्रमशः क्या किया गया? अध्यक्ष और उपाध्यक्ष में बदल दिया गया था। और दोस्तों, लोकसभा अध्यक्ष के बारे में जानेंगे, इसका निर्वाचन कैसे होता है। जो हमारे वर्तमान लोकसभा अध्यक्ष हैं ओम बिरला, उनका निर्वाचन कैसे हुआ है। दोस्तों, संविधान के भाग पाँच में लोकसभा अध्यक्ष के बारे में उल्लेख है, आप इसको पढ़ लीजिएगा, आप इसको नोट कर लीजिएगा, एग्जाम्स में पूछा जा सकता है। संविधान के अनुच्छेद तिरानवे में इनके निर्वाचन का उल्लेख है और वो जो अनुच्छेद तिरानवे है वह संविधान के भाग पाँच में है। तो दोस्तों इसको आप याद रखिएगा, इससे एग्जाम्स में पूछे जाने की संभावना ज़्यादा है क्योंकि हाल ही में लोकसभा अध्यक्ष का निर्वाचन हुआ है। अध्यक्ष बनने के लिए दोस्तों जो, जो भी व्यक्ति अध्यक्ष बनना चाहता है वह लोकसभा का सदस्य जरूर होना चाहिए और वह व्यक्ति पुनः निर्वाचन का पात्र होता है। जैसे कि पिछली लोकसभा के भी अध्यक्ष कौन थे? ओम बिरला थे। दोस्तों भारत के पहले लोकसभा अध्यक्ष कौन थे? जीवी मावलंकर। कई बार एग्जाम्स में यह क्वेश्चन आया हुआ है। और दोस्तों जो लोकसभा का अध्यक्ष होता है वह लोकसभा के सदस्यों के द्वारा साधारण बहुमत के द्वारा चुना जाता है। साधारण बहुमत के द्वारा लोकसभा अध्यक्ष का चुनाव किया जाता है और सबसे पहले लोकसभा अध्यक्ष थे भारत के जीवी मावलंकर। और वहीं निर्वाचन के बारे में देखा जाए तो भारतीय संविधान के अनुच्छेद 93 में लोकसभा अध्यक्ष यानी speaker के निर्वाचन का स्पष्ट उल्लेख है। दोस्तों दोस्तों लोकसभा अध्यक्ष के कार्यकाल के बारे में कुछ महत्वपूर्ण जानकारी। लोकसभा का जो अध्यक्ष होता है उसका कार्यकाल दोस्तों पाँच वर्ष का होता है। और जब लोकसभा भंग होती है नए चुनाव के लिए तो दोस्तों उस समय क्या होता है, अध्यक्ष अपना पद तुरंत खाली नहीं करता है, क्योंकि लोकसभा एक क्या लोकसभा खाली कभी नहीं होती है। इस वजह से लोकसभा अध्यक्ष अपने पद पर बना रहता है। लोकसभा अध्यक्ष अपना त्याग पत्र यदि देना चाहे तो वह उपाध्यक्ष को देता है। लोकसभा अध्यक्ष अपना त्याग पत्र किसको देता है? उपाध्यक्ष को। यह एग्जाम्स में दोस्तों पूछ क्वेश्चन आया हुआ है। लोकसभा अध्यक्ष यदि लोकसभा का सदस्य नहीं रह जाता है तब उसे अपना त्याग पत्र देना पड़ेगा। तो लोकसभा का जो अध्यक्ष है उसका सामान्यतः कार्यकाल पाँच वर्ष का होता है, लेकिन बीच में अगर लोकसभा भंग होती है तो वह अध्यक्ष जो रहेगा वह क्या होगा, अपना पद खाली नहीं करेगा। जब नई लोकसभा चुन करके आएगी तब नए लोकसभा अध्यक्ष का जब चुनाव हो जाएगा उसके बाद वह अपना पद खाली कर देगा। और दोस्तों लोकसभा का अध्यक्ष यदि लोकसभा का सदस्य नहीं है तो वह अपना उसको क्या त्यागपत्र देना पड़ेगा। लोकसभा अध्यक्ष को लोकसभा के सदस्यों के बहुमत प्रस्ताव के द्वारा हटाया भी जा सकता है और साधारण बहुमत के द्वारा इसका चुनाव होता है। लेकिन अगर लोकसभा के अध्यक्ष के खिलाफ कोई उसका प्रस्ताव पारित करना है तो चौदह दिन पहले उसको सूचना जरूर देनी पड़ती है। तो ये इंपॉर्टेंट पॉइंट्स हैं दोस्तों, very very most important point है, इनको आप याद रखिए। ये एग्जाम्स में पूछे जाने की ज़्यादा संभावना होती है। दोस्तों शक्तियां क्या हैं, जो लोकसभा का अध्यक्ष है उसकी क्या-क्या शक्तियां हैं, इसके बारे में भी जानकारी लेना बहुत आवश्यक है।
लोकसभा में भारत के संविधान के प्रावधानों का अंतिम व्याख्याकार है। जो हमारे भारत का संविधान है उसके जो प्रावधान हैं, उनकी जो अंतिम व्याख्या है लोकसभा के अंदर, वह कौन करता है? लोकसभा का अध्यक्ष करता है। और वहीं पर अगर आपसे क्वेश्चन पूछा जाए कि भारत में संविधान का व्याख्याकार कौन है, तो दोस्तों भारत का सर्वोच्च न्यायालय है। लोकसभा अध्यक्ष के निर्णय सदस्यों पर क्या होते हैं? बाध्यकारी होते हैं। और दोस्तों संसद के दोनों सदनों की संयुक्त बैठक की अध्यक्षता कौन करता है? लोकसभा का अध्यक्ष करता है। संसद के दोनों सदन कौन से हैं दोस्तों? लोकसभा और राज्यसभा। जब भी किसी विधेयक के संबंध में संयुक्त बैठक होती है लोकसभा और राज्यसभा की, तो उस संयुक्त बैठक की जो अध्यक्षता है वह दोस्तों लोकसभा का अध्यक्ष यानी speaker करता है। और दोस्तों गणपूर्ति के अभाव में सदन को भंग या स्थगित करने की जो शक्ति है वह किसके पास है? लोकसभा अध्यक्ष के पास। इसका मतलब यह है दोस्तों कि संसद को चलने के लिए जितने निम्न सदस्यों की आवश्यकता होती है, एक बटे दस संसद लोकसभा के जितने भी सदस्य 542 सदस्य हैं दोस्तों, उनमें से एक बटे दस सदस्य यदि उपस्थित नहीं हैं तो लोकसभा अध्यक्ष सदन को भंग या फिर स्थगित कर सकता है। और दोस्तों एक सबसे महत्वपूर्ण पॉइंट यह है कि गतिरोध की स्थिति में निर्णायक मत देता है। जब दोस्तों पक्ष और विपक्ष दोनों के मत बराबर हो जाते हैं तब निर्णायक मत देता है कौन? लोकसभा अध्यक्ष। साधारण मतदान में लोकसभा अध्यक्ष किसी भी विधेयक के संबंध में जब साधारण मतदान होता है तो वह मत नहीं देता है, लेकिन जब पक्ष और विपक्ष के मत दोनों के बराबर हो जाते हैं किसी विधेयक के संबंध में, तब वह निर्णायक मत देता है, जिसको कास्टिंग वोट भी कहा जाता है। इसको आप याद रखिए, कास्टिंग वोट। कोई विधेयक धन विधेयक है या नहीं, इसका निर्णय जो अंतिम निर्णय है वह भी लोकसभा का अध्यक्ष ही करता है। लोकसभा के सदस्यों की अयोग्यता भी निर्धारित करता है संयुक्त भारत के संविधान की अनुसूची 10 के अनुसार। तो दोस्तों यह भारत के निम्न सदन लोकसभा के अध्यक्ष की महत्वपूर्ण शक्तियां हैं जिनको आप जरूर याद रखिए। संयुक्त बैठक की अध्यक्षता कौन करता है? ये very very most important question दोस्तों, एग्जाम से बहुत ज़्यादा बार पूछा गया है। गणपूर्ति के अभाव में सदन को कौन भंग कर सकता है, यह भी एग्जाम में आया है क्वेश्चन। किसी भी विधेयक के संबंध में जब दो पक्षों के मत बराबर हो जाते हैं तो निर्णायक मत कौन देता है, यह भी दोस्तों एग्जाम से बहुत आया हुआ है, तो इसको आप याद रखिएगा। संयुक्त बैठक की अध्यक्षता, गणपूर्ति के अभाव में सदन को स्थगित करना और निर्णायक मत देना, या फिर कोई विधेयक धन विधेयक है या नहीं, इसका निर्णय कौन करता है, इससे संबंधित प्रश्न एग्जाम में पूछे गए हैं।